आज हम ऑयल फ्री हेल्दी एक क्रिस्पी क्रंची सा रेसिपी बना के तैयार करेंगे। आप इसको देख सकते हैं, अंदर वेजिटेबल से भरी हुई है और इन सबको बनाने के लिए मैं बस एक टीस्पून oil का यूज़ किया हुआ है। breakfast हो या शाम का नाश्ता हो, हम इसको सर्व कर सकते हैं, जैसे कि ये हरी चटनी या सॉस के साथ भी सर्व किया जा सकता है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। मेजरमेंट के लिए मैं ये कप का यूज़ करने वाली हूँ। एक पैन में हम चार कप पानी ले लेंगे, पानी को गर्म करेंगे। पानी जब हल्का गर्म हो जाएगा उसमें वेजिटेबल्स ऐड करेंगे, जैसे कि एक कटी हुई capsicum, 10 से 12 french beans, एक मीडियम साइज गाजर को कद्दूकस करके डाला है, एक टीस्पून कद्दूकस किया हुआ अदरक, उसके साथ स्वाद अनुसार नमक और टू टीस्पून मैं ले रही हूँ sambar masala powder. दो हरी मिर्च को टुकड़ा करके भी मैंने ले लिया। ये जो सांभर पाउडर मैंने डाला है ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो ऐड कर सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। अभी हम इसको उबलने देंगे। पानी में अभी उबल आ चुका है तो इसमें हम रवा ऐड करेंगे। ये जाड़ा वाला रवा है। रवा थोड़ा थोड़ा करके डाल के लगातार चलाते हुए मिलाना है और फ्लेम को स्लो करना है। चार कप पानी के लिए मैं ले रही हूँ दो कप रवा। अभी वेजिटेबल्स और रवा अच्छे से मिक्स हो चुका है तो इसमें हम ऐड करेंगे one fourth cup rice flour. फिर से एक बार अच्छे से मिला देंगे। rice flour से ही ये जो नाश्ता बन रहा है ये क्रिस्पी बनेगा और बाइंडिंग के लिए भी हेल्प करेगा। अच्छे से मिलाने के बाद पाँच से दस मिनट तक इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। रवा का मिक्स अभी गुनगुना है तो इसमें अभी हम ऐड करेंगे धनिया का पत्ता, उबला हुआ एक कद्दूकस किया हुआ आलू, जीरा पाउडर एक टीस्पून, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और उसके साथ और टू टीस्पून डालेंगे राइस पाउडर। सारे Ingredients को एक बार फिर से अच्छी तरीके से मिला देंगे। मिलाने के बाद इसमें हम टिक्की बनाएंगे। हाथों में मीडियम साइज गोला लेके उसको राउंड शेप दे देंगे। सेम प्रोसेस में हम सारी की सारी गोला को लेके तैयार करेंगे। अभी हम इसको कुक करेंगे। स्लो मीडियम फ्लेम में मैंने एक नॉनस्टिक तवा को गर्म किया है, उसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून रिफाइंड oil. अभी हम उसके ऊपर टिक्कियों को ऐड करेंगे। नॉनस्टिक तवा के बदले अगर आप नॉर्मल तवा यूज़ करते हो तो उसमें थोड़ा सा oil ज़्यादा लग सकता है। दो मिनट तक इसको हम कुक करेंगे और बीच-बीच में थोड़ा सा तवा को हिला देंगे ताकि ये आपस में ना चिपके।
दो मिनट बाद हम इसका साइड चेंज करेंगे। आप देख सकते हैं अच्छा सा कलर आ गया है एक साइड का। दूसरा साइड को भी हम दो मिनट तक स्लो मीडियम फ्लेम में कुक करेंगे। टिक्कियों का दोनों साइड अभी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अभी हम इसको तवा से निकल के एक प्लेट में ले लेंगे। तो अभी हमारा विदाउट अनियन गार्लिक सूजी से बनी हुई नाश्ता तैयार है। ये बहुत ही क्रिस्पी बना है, आप देख सकते हैं अंदर वेजिटेबल से भरी हुई है। और जो वेजिटेबल्स है वो आधा कुकड है क्योंकि उसको हमने ज़्यादा नहीं उबाला है। तो ये कम्प्लीटली एक healthy nashta है। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी के बारे में आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में शेयर करें।